हेलो गाइज वेलकम बैक टो आनमा यूट्यूब चनल जिलाज़ोंपो चनल तो दोस्तों आज आप सभी के लिए एनेच एक्सो पैंटिस ए हाइवे का नजारा आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों बहुत सारे हमारे वीवर ने कमेंट करा कि दोस्तों एनेच हाइवे मतलब नेचनल हाइवे एक्सो पैंटिस ए का वीडियो बनाईए तो फैनलि दोस्तों आज में नेशनल हाइवे एक्सो पैंटिस ए पर आचुका हूं और आप देख सेते हैं मडियाओं से पहले सीजल को जिसके मार्केट से पहले आप देख से तै हैं और फाइनली दोस्तों रोड पर काफी तेजी से काम चलना है पर इस रोड पर इस टाइम चलने लायक नहीं है क्योंकि बहुत ही धूल का सामना करना पड़ रहा है और देख सकते हैं आप नगरा एक गर्मी का सीजन भी है तो यह स्वभाव एक सी बात है कि धूल उड़ेगी पर इसके साथ दोस्तों आप देख सकते हैं कि रोड के बगल में मिट्टी का भी कार है तो इसलिए तोड़ी सी दूल वगरा जाना है और इस पर चलने के लिए तो आसा रिस्की है क्योंकि धीरी चले अगर आप इस रोड़ पर चल रहे है तो फाइनली दोस्तों यह कुछ शत्पकार से नजारा नेशनल हाइवे 135A और आप देखें कि यहाँ जस्ट आगे से ही एक बाइपास निकला हुआ है जो मरियाहूं से बाहर बाहर जाके सीवपूर में निकलेगा तो जो कि यह जोगापुर्ताल से गुजरते हुए मैडी होते हुए और यह रूट जो है आग वाली वीडियो का नोटिफिक्शन आप तो सबसे पहले पहुंचता रहे हैं तो फानली दोस्तों यह है नेशनल हाइवे 135A का नचारा और देख सके हैं आप दोस्तों व्यू यह अभी मैं सराकाली दास में पहुंचा हूँ और यहां पर थोड़ा रूड का काम नहीं हुआ है क्योंकि अभी दर पूल वगरा है तो पूल वगरा हटा करके और पेड़ों को काट करके फिर चोड़ा करने का इधर कारे चालू किया जाएगा और इसी की जश्ट बगल से ही तो हमारा बाइपास गुजरा हुआ है तो बाइपास के कारे की वज़े से भी यहां कार रुक गुमा के देख सकते हैं दोस्तों यह है हमारा बाइपास जोकी जोगा पर मईड़ी होते हुए ताल से निकल करके यह जाके सीवपर में निकलता है तो दोस्तों यह जोनपूर भदोही रोड तो दोस्तों यह वीडियो आप से भी अच्छी लेगी है तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा चैनल पर सब्सक्राइब कर लिजिएगा और ऐसी वीडियो और आपको जल्दी से जल्दी से जल्द ले आएंगे तो ठीक है मिलिंग किसी नेक्स लाग में तब तक लिए जैन बाई